तो लखीमपुर खीरी में जिस तरीके से हिंसा हुई, देश भर में उसका असर किस तरीके से प्रदर्शन के तौर पर लखनऊ से लेकर बेंगलुरु तक, अंबाला से लेकर अमृतसर तक नजर आ रहा है। ये चार बड़ी तस्वीरें आपके सामने, देशव्यापी जो प्रदर्शन हम देख पा रहे हैं, जगह जगह जो किसान हैं वो सड़कों पर हाथों में झंडा थामे अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर निकल आए हैं। अंबाला हरियाणा की तस्वीर आपके सामने, यहां पर आप देख सकते हैं, लामबंद होकर देश का किसान, देश का अन्नदाता न्याय की मांग को लेकर सड़कों पर कूच करता हुआ।
और इसलिए बार बार विपक्षी दलों की तरफ से यह मांग की जा रही है कि उन्हें लखीमपुर जाने दिया जाए। विशाल पांडे और विशाल रघुवंशी दोनों मेरे साथ जुड़ गए हैं। सबसे पहले ग्राउंड जीरो पर चलते हैं, लखीमपुर में हालात क्या है विशाल पांडे जरा बताइए।
देखिए विशाल, इस वक्त लखीमपुर खीरी में किसान बड़ी तादाद में इकट्ठा होते जा रहे हैं। जिस तरफ से, जिस सड़क से हम गुजर रहे हैं वहां से किसान बनवीरपुर गांव की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, जहां पर ये पूरी घटना हुई थी। और किसानों की ये संख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है। सड़क पर हम जिधर से भी जा रहे हैं वहां पर किसानों का जत्था का जत्था उस गांव के लिए इस वक्त जाता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि उस गांव में पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों ने डेरा डाल रखा है। ADG law and order Prashant Kumar और जो जिले के वरिष्ठ अधिकारी हैं वो मौजूद हैं। आ, आ, किसानों के साथ अभी एक दौर की और बातचीत चल रही है, क्योंकि जो मांगे किसानों ने रखी थी उन मांगों पर प्रशासन कितना सहमत हुआ है, क्या सहमत हुआ है, इसको लेकर बातचीत चल रही है किसान और प्रशासन के बीच में। और फिलहाल राकेश टिकैत बनबीरपुर गांव में उस घटना स्थल पर मौजूद है किसानों के साथ में, जहां पर आठ लोगों की मौत हुई थी, जिसमें चार किसान और चार अन्य लोग थे। और फिलहाल ये जो आप हाईवे देख रहे हैं, ये लखीमपुर खीरी और उस गाँव के बीच का हाईवे है, थोड़ी ही दूर पर, क्योंकि कल जब ये घटना हुई थी उस वक्त एक पत्रकार जो यहाँ के स्थानीय थे वो कवरेज के समय वहां मौजूद थे, उनकी भी मौत की खबर अब सामने आ रही है। यहाँ पर किसानों उनके शव के साथ इस हाईवे को बीच में बंद करके बैठे हुए हैं और लगातार मांग कर रहे हैं अजय मिश्रा टेनी और उनके बेटे के खिलाफ नामजद एफआईआर और गिरफ्तारी की। इसके अलावा जिन किसानों की मृत्यु हुई है उनको एक करोड़ मुआवजा देने की मांग यहाँ पर किसान कर रहे हैं और इसी को लेकर प्रशासन के साथ फिलहाल बातचीत चल रही है। और अभी लखीमपुर खीरी में इंटरनेट सेवा पूरी तरह से बंद है। यहाँ पर एडिशनल फोर्सेस को भी बुलाया जा रहा है। लगातार उस गांव के चारों तरफ पुलिस फोर्स को तैनात किया जा रहा है ताकि कानून व्यवस्था और शांति दोनों बनी रहे। फिलहाल पहली कोशिश सरकार की और जिला प्रशासन की यही है, क्योंकि किसान न सिर्फ आसपास के जिलों से आ रहे हैं बल्कि हरियाणा और पंजाब की भी कुछ गाड़ियां यहां पर देखी गई हैं जिसमें किसान मौजूद थे जो बनबीरपुर गांव की तरफ जा रहे हैं। विशाल,
बिल्कुल हम लौटेंगे आपके पास ग्राउंड जीरो से। विशाल पांडे हैं, साथ ही साथ लखीमपुर खीरी से हमारे साथ विशाल रघुवंशी भी है। विशाल, इससे पहले आपसे बात हो रही थी, पांच सूत्रीय मांगे हैं किसानों की, जिसको लेकर जो प्रशासनिक अमला है और साथ ही साथ किसानों का संवाद लगातार जारी है और लॉ एंड ऑर्डर की कोई चुनौतीपूर्ण स्थिति ना होने पाए, लिहाजा एहतियाती सारे कदम उठाए जा रहे हैं। आप जहां से इस वक्त रिपोर्ट कर रहे हैं वहां की मौजूदा तस्वीर क्या है, दिखाएं और बताएं। विशाल रघुवंशी।
देखिए देखिए जो तस्वीरें हैं वो वाकई में हैरान करने वाली हैं और डराने वाली हैं, क्योंकि जिस तरह से जत्थे आ रहे हैं वो डराने वाले हैं, क्योंकि लगातार जिस तरह से एलआईयू इनपुट आया था, इंटेलिजेंस इनपुट आया था, उसमें ये कहा गया है कि अगर किसानों की बात नहीं मानी गई, उनकी मांगें नहीं मानी गई, तो वो तमाम जगहों पर सड़क जाम कर देंगे और इसी कड़ी में ये फिलहाल जत्थे देखे जा रहे हैं।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.